हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल Farming Journey में। दोस्तों आज हम बताने जा रहे हैं आपको बहुत ही तगड़ा कॉम्बिनेशन, जो क्या-क्या आपको साथ में लेना है, क्या-क्या नहीं लेना है और क्या आपको ध्यान रखना है इस स्प्रे में, और किस टाइम कौन से फसल के स्टेज में आप इसका उपयोग करना है, इसका डोज आपको क्या रखना है, साथ में रोको का डोज क्या रखना है आपको, साथ में कौन-कौन से कीटनाशक ले सकते हैं एवं आप कौन-कौन सी फसलों पर इसको अप्लाई कर सकते हैं, सावधानियां क्या-क्या रखनी है, इसकी डोज क्या रहेंगी, इसकी प्राइस क्या रहेंगी, सभी डिटेल से जानकारी दी जाएगी। वीडियो में एंड तक बने रहे और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों, आज हमने तीन प्रोडक्ट लिए हैं। सबसे पहला हमने प्रोडक्ट लिया है कीटनाशक के रूप में, जो कि एक बहुत ही तगड़ा कीटनाशक आता है, बास्प का एक्सपोनस, जो कि मार्केट में बहुत ही तगड़ा रिजल्ट देखने को मिल रहा है। ये दोस्तों बात करते हैं इसके टेक्निकल फार्मूलेशन की। दोस्तों इसमें broflanilide 300 G L S C formulation में आता है। बात करते हैं दोस्तों ये क्या-क्या कार्य करता है फसलों पर एवं इसका डोज एवं इसकी क्या प्राइस है। तो दोस्तों ये सभी प्रकार के रस चूसक कीट होते हैं, जैसे कि थ्रिप्स, माइट्स, वाइट फ्लाई और इसके अलावा जितने भी प्रकार की सुंडी होती है उन सभी में इसका रिजल्ट देखने को 100% मिलता है। बात करते हैं इसके दोस्तों डोज की, तो आपको इसका डोज कितना रखना है। तो आपको इसका डोज रखना है 200 लीटर पानी में 34 एम एल, जो कि ये 34 एम एल का ही पैक है और ये 200 लीटर पानी में आपको इसको रखना है। अब दोस्तों बात करते हैं इसके प्राइस की, ये मार्केट में क्या रेट में आपको अवेलेबल हो जाएगा। तो लगभग मार्केट में आपको ये बाईस सौ से पच्चीस सौ रुपये के अलग-अलग मार्केट रेट हो सकती है। बाईस सौ से पच्चीस सौ रुपये में आपको मार्केट में ये अवेलेबल हो जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं फसल के कौन से स्टेज पे इसका स्प्रे कर सकते हैं। तो आप इसका स्प्रे कोई भी स्टेज में, फ्लावरिंग स्टेज हो या फ्लावर बने हुए फ्रूट उस पर या सब्जियां लगी हुई है, उन सभी पे यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों बात करते हैं इसको किस किस के साथ अप्लाई कर सकते हैं। तो आप इसको सभी प्रकार के फंगिसाइड एवं कीटनाशक सभी प्रकार के साथ ये मिल सकता है। दोस्तों बात करते हैं दूसरे प्रोडक्ट की हमारे। तो दूसरा हमने लिया है रोको, जो कि आपको पता ही है रोको क्या चीज़ है और इसमें क्या-क्या टेक्निकल फार्मूलेशन आता है। तो रोको लिया, इसमें टेक्निकल फार्मूलेशन की बात करें तो इसमें thiophanate methyl 70% W P formulation में आता है। दोस्तों ये एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम सिस्टमिक fungicide है जिसका रिजल्ट बहुत ही तगड़ा देखने को मिलता है। अब बात करते हैं दोस्तों ये कौन-कौन सी फसलों में आप इसका उपयोग कर सकते हैं। तो इसका उपयोग आप कोई भी फसल, सब्जी वर्गीय हो, बागवानी वर्गीय हो, कोई भी प्रकार की फसलों में आप इसका उपयोग कर सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों इसका डोज आपको कितना रखना है। तो आप इसका डोज रखना है एक ग्राम एक लीटर पानी में, यानी आप 200 लीटर का ड्रम बना रहे हैं तो आपको इसको 200 ग्राम आपको इसका डोज रखना है। और अगर आप 15 या 20 लीटर पंप में स्प्रे कर रहे हैं तो 15 या 20 ग्राम का उपयोग आपको करना है। अब दोस्तों बात करते हैं कौन कौन से फंगस को रोकता है, तो ये early blight, late blight, downy mildew, powdery mildew, anthracnose, alternaria, पत्ती धब्बा, लीफ ब्लाइट, जितने भी प्रकार के सब्जी वर्गीय फसलों में फंगस आते हैं एवं बागवानी वर्गीय फसलों में फंगस आते हैं, उन सभी का कंट्रोल करता है ये। बात करते हैं दोस्तों इसके प्राइस की, ये मार्केट में आपको किस रेट में अवेलेबल हो जाएगा। तो दोस्तों लगभग आपको ये मार्केट में एक केजी का पैक 1500 से 1600 रुपये में मार्केट में आपको अवेलेबल हो जाएगा। मार्केट की रेट दोस्तों इधर उधर हो सकती है। अब दोस्तों तीसरा प्रोडक्ट हमने लिया है कैप्टफ, जो कि टाटा रैलीज कंपनी का आता है और बहुत ही शानदार रिजल्ट देखने को मिलता है। अब दोस्तों बात करते हैं इसकी टेक्निकल फार्मूलेशन की, तो इसमें captan 50% परसेंट डब्ल्यू पी formulation में आता है। अब दोस्तों बात करते हैं ये कौन-कौन से फंगस को रोकता है, तो दोस्तों ये कॉन्टैक्ट fungicide होने के कारण जिन फंगस कॉन्टैक्ट इसके कॉन्टैक्ट में आएंगे उन सभी का कंट्रोल करेगा। अब दोस्तों बात करते हैं ये कौन-कौन से फंगस को कंट्रोल करता है, तो ये लगभग सभी प्रकार के फंगस को कंट्रोल करता है, जैसे alternaria, anthracnose, downy mildew, powdery mildew, anthracnose, फल सड़न, फ्रूट रॉट, फ्रूट स्पॉट, सभी प्रकार के जो फसलों में फंगस देखने को मिलते हैं, जैसे चाहे सब्जी वर्गीय फसल हो या बागवानी वर्गीय फसल हो, सभी प्रकार की फसलों में आप इसका उपयोग बेझिझक कर, कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं इसके डोज की कि आपको इसका डोज कितना रखना है, तो आपको इसका डोज रखना है एक ग्राम पानी में ढाई ग्राम, एक लीटर पानी में ढाई ग्राम इसका डोज रखना है। और अगर आप 200 लीटर का ड्रम बनाते हैं तो आप इसमें 500 ग्राम इसका उपयोग कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं इसके प्राइस बैंड की, ये प्राइस में कितना आपको एक्सपेंसिव पड़ेगा या क्या रेट में आपको मार्केट में अवेलेबल हो जाएगा। तो लगभग आपको ये आधे किलो का पैक साढ़े तीन सौ से साढ़े चार सौ रुपये में मार्केट में अवेलेबल हो जाएगा। मार्केट की रेट दोस्तों इधर उधर हो सकती है, तो वो कोई नहीं, आप प्लीज़ कमेंट में ये ना कहे कि मैं मेरे यहाँ इतने में मिलता है, मेरे यहाँ इतने में मिलते हैं। मार्केट अलग-अलग रहता है और मार्केट की रेट इधर उधर हो सकती है।